हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है educational hub पे। दोस्तों, आप company को resign करना चाहते हो, company को छोड़ना चाहते हो, कैसे resign करें, क्या ऐसे टेक्निक्स को हम अपनाएं, फॉलो करें ताकि आपका resignation जल्द से जल्द एक्सेप्ट हो जाए, company चाह कर कर भी उसको नज़रअंदाज नहीं कर सके। कुछ मैं टेक्निक्स बताऊंगा। अब company छोड़ने का बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। एम्प्लॉयर आपका अच्छा नहीं है, सैलरी ठीक नहीं है, टाइमली नहीं है, या आपकी हेल्थ इशू है, फैमिली इशू है, कुछ भी हो सकता है। आप अपने जॉब को कंटिन्यू नहीं करना चाहते हो तो ऐसे में आपको resignation देना होगा। आपको पता होना चाहिए resignation का जब भी आप देते हो उसका 30 दिन से 100 डेज के अंदर में आपको उस company को जवाब देना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और उस company को, क्योंकि ये लॉ है, ये लेबर लॉ के अंदर में कभी भी आप company को, एम्प्लॉयर को आप छोड़ सकते हो, एम्प्लॉयर भी आपको कभी भी फायर कर सकती है, छोड़ सकती है कि भाई आपका परफॉर्मेंस ठीक नहीं है या काम नहीं है, जो भी है this date reason बता करके company आपको छोड़ सकती है। आप भी company को छोड़ सकते हो, लेकिन एक notice पीरियड होता है, उस notice पीरियड को देना पड़ता है। 30 दिन का notice पीरियड होता है। अगर आप आज resign देते हो तो उसके 30 दिन के अंदर में company को रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा आपको। लेकिन company क्या है कि 90 डेज, मैक्सिमम 90 डेज होता है, मैक्सिमम 90 डेज के अंदर में होता है। लेकिन 6 महीना, 4 महीना, 1 साल आपको company में काम करते हुआ अब आप उस company को छोड़ना चाहते हो, ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए? मेल करना चाहिए, लेटर टाइप करना चाहिए, डायरेक्ट मैनुअल देना चाहिए, ईमेल करना चाहिए, क्या करना चाहिए? देखो, किसी भी company में आप काम करते हो तो प्रोजेक्ट वाइज होता है, हर प्रोजेक्ट की अपनी एक मैनेजमेंट होती है। ऐसा नहीं है कि सीधा आपने उठा, उठे और जा कर के एक मेल ठोक दिया और हेड ऑफिस भेज दिया कि मैं resign दे रहा हूँ company को, मैं जा रहा हूँ। ऐसा नहीं होता है। हर चीज़ का एक Process बना हुआ है, एक स्टेप्स बना हुआ है। जिस प्रोजेक्ट पर भी आप काम कर रहे हो उस प्रोजेक्ट पे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होता है, एक प्रोजेक्ट मैनेजर होता है, वहाँ पर भी एचआर डिपार्टमेंट एक छोटी सी ऑफिस बनी होती है। पहले क्या करना है कि एक मेल करना है। अगर आप मेल करना चाहते हो तो मेल कर दो, ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि जो आप मेल करोगे तो सीसी में हेड ऑफिस को डाल दो। हेड ऑफिस का जो एचआर डिपार्टमेंट है सीसी कर देंगे ना, तो वहाँ पर भी ये मेल एक कॉपी चली जाएगी, वो लोग देख लेंगे और आपका प्रोजेक्ट मैनेजर चाह करके भी उसको इग्नोर नहीं कर सकता है, उसको, उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकता, क्योंकि हेड ऑफिस वाले ने देख लिया है, इनको मजबूरी हो गई है कि इसका जवाब देना ही देना है। तो resignation letter आपको सबसे पहले एक अच्छा सा टाइप करना है। उसके अंदर आपका प्रॉपर नाम, आपकी पोजीशन, आपकी company एम्प्लॉय नंबर, company के अंदर में जो काम करते हैं एम्प्लॉय, उसकी एक एम्प्लॉय नंबर होता है, उसको मेंशन कीजिए। प्रोजेक्ट का नाम, किस प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट का नाम मेंशन कीजिए। नीचे में क्यों company को क्विट करना चाहते हैं, अपनी सर्विस को क्यों कंटिन्यू नहीं रखना चाहते हो, बहुत ही अच्छे तरीके से, प्रोफेशनल तरीके से आप कहेंगे तो मैं एक वीडियो भी बना दूंगा कैसे टाइप करना है लेटर का, लेकिन वो बाद में, अभी आप समझ लीजिए कैसे क्या करना है। एक लेटर टाइप कीजिए, उसके अंदर में रीज़न कॉज दीजिए कि क्यों company को छोड़ना चाहते हैं।
नीचे में आप अपना सिग्नेचर कीजिए, उसको स्कैन करके भेज दीजिए। अगर सिग्नेचर नहीं भी करते हैं आप अपने मेल से भेज दीजिए, सिग्नेचर करेंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। उसका प्रिंट आउट लीजिए और उसको अटैच करके और उस मेल को फॉरवर्ड कर दीजिए। आप अपने प्रोजेक्ट मैनेजर का जो मेल है उसके ऊपर में मेल कर दीजिए और सीसी में हेड ऑफिस का जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट है उसका दो तीन जगह का मेल डाल दीजिए, जैसे एचआर डिपार्टमेंट हो गया उस तरीके से डाल दीजिए। अपने प्रोजेक्ट का जो एचआर है उसका भी सीसी कर दीजिए। ऐसे में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है इन लोगों को करने के लिए। और वेट कीजिए, थर्टी डेज के अंदर में company आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करेगी। अगर रिप्लाई नहीं करती है तो फिर उसी मेल को जो आपने पहले किया था, एक महीना पहले या दो महीना पहले आपने किया था, 90 डेज़ के अंदर में उसको करना पड़ेगा। ये लेबर लॉ है। अगर, अगर नहीं करती है company तो कहीं ना कहीं लॉ को ब्रेक कर रही है, कहीं ना कहीं लीगल काम कर रही है। आप चाहें तो आप लेबर कोर्ट में या उसके खिलाफ लीगल एक्शन ले सकते हैं अपने एम्प्लॉयर के खिलाफ, क्योंकि ये गलत तरीका है। अगर इसको आप मैनुअल भी कर सकते हैं, एक लेटर टाइप कीजिए, उस पर सिग्नेचर करके और दे दीजिए। लेकिन मैनुअल में क्या है कि आपको रिसीविंग नहीं देंगे, आपके पास कोई प्रूफ नहीं रहेगा। कल होकर के company अगर रिफ्यूज़ कर जाती है कि नहीं भाई मैंने तो, आपने तो कोई लेटर दिया ही नहीं है, मेरे पास कोई लेटर नहीं आया, तो क्या करेंगे आप? तो ज़्यादा सेफ तरीका मेल होता है, क्योंकि मेल के अंदर में जिसको भी आपने सीसी किया है, जिसे भी भेजा है, प्रिंट आउट लेंगे तो सबकी डिटेल्स उसके अंदर में रहेगी। तो कल होकर के कोई अगर बात होती है तो लेबर लॉ या कोई भी जो लीगल जो डिपार्टमेंट है उसके खिलाफ एक्शन ले सकता है। तो मेल कीजिए, मैं आपको प्रीफर करूंगा अपने तरफ से, और सीसी में डालिए। और नहीं अगर रिस्पॉन्ड करती है फिर से एक रिमाइंड कीजिए, फिर से एक रिमाइंड, मतलब कि 90 डेज़ के अंदर में एक एक महीना पे आपको रिमाइंड करना है company को। उसके बाद भी अगर नहीं लेती तो सारे रिमाइंडर्स और आपके मेल का प्रिंट आउट लेकर के उस company के अगेंस्ट में लीगल एक्शन ले लेना है आपको, क्योंकि कुछ दूसरा रास्ता नहीं है और company को लेना ही पड़ेगा। और company इसके अंदर बाध्य होती है, मजबूर होती है, company को लेना होगा, क्योंकि अगर company चला रही है तो लेबर लॉ को उस कंट्री का लेना पड़ता है। तो ओवरऑल कहने का सेंस ये है, resign आप कर सकते हैं, ये आपकी राइट है। कोई भी company मजबूर नहीं कर सकती आपको कि resign आप नहीं करो, नहीं, क्योंकि एज पर लेबर लॉ दुनिया में जितनी भी देश है हर जगह की लेबर लॉ यही कहती है कि आप अपने मर्जी से company को छोड़ सकते हो या company आपको छोड़ सकती है। लेकिन एक पीरियड होता है, एक टाइमिंग होता है, एक notice पीरियड होता है। वही notice पीरियड थर्टी डेज होता है और thirty days maximum ninety days hundred days से ऊपर नहीं होता है। उसके अंदर में company को एक्शन लेना होगा, company का आपका जो भी हिसाब किताब है करके पैसा लेना है देना है क्या करना है एज पर लेबर लॉ आपको दे करके टिकट करके भेजना पड़ेगा आपको। ये company की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। company ने बुलाया है तो company की ही जिम्मेदारी होती है आपको वापस भेजना सही सलामत, ठीक है। तो I think ये चीज़ समझ आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा लेटर कैसे टाइप करना है। टाइप करके बाकायदा आपकी स्क्रीन पर मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, जिससे आपको और क्लियर हो सके। दोस्तों आप अपना ख्याल रखिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहती है दोस्तों करियर के रिगार्डिंग। इस वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।